सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं आपके CUET के एग्जाम सेंटर के कुछ रूल्स के बारे में। अगर आप एक CUET के एस्पायरिंग स्टूडेंट हैं और आप अपना एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं CUET का इस बार, तो भाई एग्जाम सेंटर के रूल्स एटलीस्ट आपको पता होने चाहिए। और देखिए एग्जाम सेंटर के कुछ जो रूल्स हैं वो आपके एडमिट कार्ड के अंदर ही लिखे हुए हैं। तो चलिए हम स्टेप बाय स्टेप बात करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे आपके एडमिट कार्ड के बारे में, उसके बाद हम लोग आ जाएंगे आपके रूल्स के बारे में। तो देखिए जहां तक आपको पता है कि आपके CUET का एडमिट कार्ड जो रिलीज हो चुका है, अगर आपको नहीं पता है तो आप पोर्टल पर जाकर के उसे डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है। अब देखिए एडमिट कार्ड के अंदर सबसे ऊपर आपकी जो बेसिक डिटेल्स है वो मेंशन्ड है, एप्लीकेशन नंबर है, नेम है, फादर्स नेम है, ईमेल आईडी वगैरह वो सब चीज़ें मेंशन्ड है। Then उसके नीचे अगर आप देखोगे तो फिर वहाँ पर आपकी जो डेट एंड टाइमिंग है, वेन्यू है जो आपके एग्जाम की, वो वहाँ पर मेंशन्ड है कि भाई कौन सा एग्जाम है, किस डेट पर है, कितने टाइम पर आपका होने वाला है एंड वेन्यू क्या है, यानी कि भाई आपको कहाँ पर जाकर कोई एग्जाम देना है, वो चीज़ें वहाँ पर मेंशन्ड है। उसके नीचे अगर आप देखेंगे तो फिर अंडरटेकिंग आपको दिखेगी कि भाई आप, आपने सारी सारी इन्फॉर्मेशन पढ़ ली है जो भी बुलेटिन के अंदर थी और आपको वहाँ पर साइन करना है, उसको अंडरटेकिंग बोला जाता है। Then नीचे अगर आप देखेंगे तो उसके बाद आते हैं आपके इंस्ट्रक्शंस और वहाँ पर आपको देखने को मिलता है एग्जाम सेंटर के काफ़ी सारे रूल्स और उसके अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट रूल्स भी है। स्टूडेंट अक्सर पूछते हैं कि भाई एग्जाम सेंटर के अंदर हम मोबाइल कहाँ पर रखेंगे, क्या वहाँ पर लॉकर अवेलेबल होगा या फिर नहीं होगा, अगर लॉकर अवेलेबल नहीं होगा तो फिर हमारे फ़ोन्स कहाँ पर रखे जाएंगे। सारे जो आपके डाउट्स है वो क्लियर करूंगा इस वीडियो के अंदर, ठीक है। सो देखिए एग्जाम सेंटर के रूल्स की जहां तक बात है तो वहां पर सबसे पहले आपको देखने को मिलता है कि आपको भाई एग्जाम सेंटर के अंदर एंटर करने के लिए अपना एडमिट कार्ड प्लस आपको अपना एक आईडी प्रूफ वहां पर लेकर के जाना होता है। अपना एडमिट कार्ड जो है वो आप लेकर जा सकते हैं, चाहे फिर वो ब्लैक एंड व्हाइट है या फिर कलर्ड है, कोई भी आप लेकर जा सकते हैं। एंड अपना आईडी प्रूफ जो है वो आपका ओरिजिनल होना चाहिए, चाहे फिर वो आधार कार्ड है, चाहे फिर वो आपका ड्राइविंग लाइसेंस है, पैन कार्ड है, कोई भी आपका एक आईडी प्रूफ जो है वो आपको वहाँ पर लेकर के जाना होगा, ठीक है। ये पहला रूल है आपके एग्जाम सेंटर का, वरना आपको अपने एग्जाम सेंटर के अंदर एंट्री नहीं मिलने वाली है। इसके साथ साथ देखिए वहां पर आपको एक रिपोर्टिंग टाइम दिया गया होगा आपके एग्जाम से कुछ टाइम पहले का, तो आपको रिपोर्टिंग टाइम पे टाइम से पहले आपको पहुंच जाना है। मान लीजिए अगर आप रिपोर्टिंग टाइम के बाद अगर आप पहुंचते हैं तो भी किसी भी तरह से आपको एंट्री नहीं मिलने वाली है, चाहे फिर आप गेट पर कितना ही ज़्यादा रोते रहें, कोई फर्क वहां पर उन लोगों को नहीं पड़ने वाला अगर आप रिपोर्टिंग टाइम के बाद जाते हैं तो। तो भाई किसी भी तरह से मान लीजिए आपका एग्जाम सेंटर आपसे आपके घर से थोड़ा सा दूर है तो आप पहले ही निकल जाइएगा, मतलब बहुत ही स्ट्रिक्टली बोल रहा हूँ, पहले ही निकल जाना, वरना किसी भी तरह से आपको जो एंट्री है वो नहीं मिलने वाली है, चाहे फिर रास्ते में ट्रैफिक हो कुछ हो, अपने टाइम से आप पहुंच जाना, ठीक है। इसके बाद अब देखिए वहां पर पॉइंट नंबर 15 एक मेंशन्ड है। अब पॉइंट नंबर 15 के अंदर क्या कहा गया है कि भाई आपको अपने एग्जाम सेंटर के अंदर किसी भी तरह का कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो है वो वहां पर अलाउड नहीं किया जाएगा और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी एग्जाम सेंटर की नहीं होगी। आपको अगर खुद लेकर के आ रहे हैं तो आपको ही उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप लेनी पड़ेगी, कहीं पर भी आप रखते हैं कुछ भी करते हैं तो एग्जाम सेंटर की कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी, ठीक है। तो ये साफ साफ मेंशन्ड है। अब देखिए इसके अंदर दो ऑप्शंस आपको मिलते हैं। <clears throat> सबसे पहली चीज़, मान लीजिए अगर अपने पेरेंट्स के साथ जा रहे हो, अपने दोस्तों के साथ जा रहे हो, तो आप अपने पेरेंट को भी अपना मोबाइल फ़ोन जो दे सकते हैं कि भाई आप एग्जाम के बाद आएंगे और उनसे अपना ले लेंगे, ठीक है, ठीक है। तो ये आप कर सकते हो, पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन क्या होता है कि भाई आपके एग्जाम सेंटर के अंदर कुछ कुछ एग्जाम सेंटर्स ऐसे होते हैं जो स्पेशली एग्जाम दिलवाने के लिए डिज़ाइन किए जाते हैं। तो अगर आपको कोई ऐसा एग्जाम सेंटर तो वहाँ पर आपको लोकर मिल जाएगा हंड्रेड एंड वन परसेंट, ठीक है। तो अपने लोकर के अंदर रख सकते हैं, फोर्टी फिफ्टी रुपीज़ वो लेते हैं, आप लोकर के अंदर सबमिट कर दीजिएगा। बट अगर आपका एग्जाम सेंटर किसी स्कूल के अंदर आ गया है या फिर किसी ऐसे एग्जाम सेंटर के अंदर आ गया है जहाँ पर फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है, तो वहाँ पर लोकर आपको नहीं मिलने वाला है। और उस सिनेरियो के अंदर सभी बच्चे अपना जो बैग है वो एक बाहर कॉमन एरिया होगा वहीं पर रखते हैं, एंड आपको भी अपना बैग जो है वहीं पर रखना होगा। फिर आपके भाई कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको नहीं आ, मिलने वाली है किसी भी तरह से। आपका फ़ोन चोरी भी हो सकता है और वहाँ पर आपका फ़ोन आपको मिल भी सकता है। बट हाँ, नाइन्टी परसेंट चांसेस होते हैं कि आपका फ़ोन आपको वहीं पर मिलता है, चोरी नहीं होता है। बट फिर भी एक छोटा सा रिस्क ज़रूर रहता है अपने फ़ोन को वहाँ पर छोड़ने का। तो ये कर सकते हो, कोई ऐसा फ़ोन जो इतना ज़्यादा आपके लिए वैल्यू नहीं करता हो, कोई छोटा फ़ोन आप लेकर के आ सकते हैं अपनी सेफ्टी के लिए, ठीक है। तो आपको फ़ोन जो है आपको कॉमन एरिया के अंदर ही आपको अपना जो फ़ोन है, अपना बैग है, वो आपको वहीं पर रखना पड़ेगा मोस्टली केसेस के अंदर। बट कोई अच्छा एग्जाम सेंटर है तो वहाँ पर लोकर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो एक ऑप्शन है। इसके अलावा देखिए बहुत सारे एग्जाम सेंटर्स के अंदर क्या होता है कि जो बाहर शॉप्स होती हैं वो शॉप वाले भी आपसे कुछ पैसे लेकर के अपना फ़ोन आपका सबमिट कर देते हैं। बट अगेन उसके अंदर भाई वन परसेंट जो आपकी रिस्क है वो तो हो गई, क्योंकि नहीं पता आपको कि कौन शॉपकीपर है, किस तरह का शॉपकीपर है, आपके फ़ोन सेफ रहेंगे या फिर नहीं रहेंगे। तो आप शॉपकीपर को अगर देते हैं तो वन परसेंट का रिस्क आपको वहाँ पर भी देखने को मिलेगा, राइट। तो आप देख लीजिए आपको किस तरह से करना है। अपने पेरेंट्स को आप साथ लेकर के आएंगे तो बहुत ज़्यादा बढ़िया आपके लिए रहेगा, वरना फ़ोन आप अपने बैग के अंदर डाल करके कॉमन एरिया में रख दीजिएगा, कम रिस्क है, रिस्क है बट कम रिस्क है, ठीक है। तो आप ये कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए वहाँ पर एक रूल और भी था कि आपको अपना पेन लेकर के आना है, प्लस एक ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल आप लेकर के आ सकते हैं। कि कोई भी ऐसी वाटर बोतल नहीं होनी चाहिए जो अभी ट्रांसपेरेंट ना हो, ओपेक हो, उसके अंदर ट्रांसपेरेंट ही होनी चाहिए, तभी आपको अलाउड किया जाएगा एंटर करने के लिए। कोई भी बोतल है भाई, मान लीजिए बिस्लेरी वगैरह की, तो उसके आप जो रैपर है वो फाड़ दीजिएगा और वो बोतल आप एंटर कर सकते हैं, अंदर जा लेकर के जा सकते हैं। तो ये कुछ आपके एग्जाम सेंटर के रूल्स थे जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर आप इनमें से कोई भी मिस करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आपको फेस करने को मिल सकती है। बाकी आप चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हम लोग लेकर के आते रहेंगे और आपकी हेल्प करते रहेंगे जब तक आपका फाइनल एडमिशन नहीं होता है किसी कॉलेज के अंदर। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।